bhashashikshan द्विभाषी अनुवाद अर्थात समाचारों के हिंदी अनुवाद के इस नए सत्र में आपका स्वागत है। आज की चर्चा में हम बात करेंगे पेंशन से संबंधित, अर्थात यह बैंकिंग अनुवाद है, उसके अंग्रेजी समाचार के हिंदी में अनुवाद की बात करेंगे और उसके साथ कुछ कठिन शब्दों पर भी मंत्रणा करेंगे और उसके साथ साथ आपके अनुवाद के कुछ नए गुर बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए सब, चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए यहाँ लिखा हुआ है payment of pension to retired government employees including payment of basic pensions, increased dearness relief DR and other benefits as and when announced by the governments is governed by the relevant schemes prepared by concerned ministries, department of the government of India and the state government. इसका अनुवाद होगा सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारियों के पेंशन। देखिए पेंशन के लिए प्रशासनिक अनुवाद में पेंशन ही दिया हुआ है। पेंशन के भुगतान समेत मूल वेतन, बढ़ी हुई महंगाई भत्ता। एक्चुअल में ये जो डी आर लिखा हुआ है डियरनेस रिलीफ, हालांकि ये डियरनेस रिलीफ भत्ता होता है लेकिन यहाँ राहत इसका अर्थ आ रहा है, तो इसे आप राहत भी लिख सकते हैं या भत्ता भी लिख सकते हैं। और सरकारों द्वारा जब भी किसी अन्य सुविधा की घोषणा की जाती है उनके भुगतान का संचालन, ये गवर्न का संचालन, क्योंकि लेन देन बाकी चीज़ें हैं इसमें भारत सरकार और राज्य सरकारों के संबंधित विभागों मंत्रालयों द्वारा तैयार प्रासंगिक प्रासंगिक योजनाओं के अधीन होता है। अगले वाक्य में चलते हैं। अगला वाक्य है the masters the master circular consolidated consolidates important instructions on the subject issued by the Reserve Bank of India till March 31st, 2023, listed in appendix. Appendix का मतलब आपको पता ही है। देखिए master circular, master circular को मूलतः master circular ही लिखा जाता है, लेकिन आप चाहें तो मास्टर परिपत्र परिपत्र भी इसे लिख सकते हैं। इसका अनुवाद देखते हैं। इसके अनुवाद में है इस इस विषय पर भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा दिनांक इकतीस मार्च 2023 तक परिशिष्ट में सूचीबद्ध जारी महत्वपूर्ण अनु यह मास्टर परिपत्र में समेकित हैं। अगले वाक्य में चलते हैं। It does not replace or supersede any existing government instruction on the manner. Actually supersede का होता है कि सप्रेस मतलब उसको बंद करना, सुपरसीड का मतलब अतिक्रमण करना और रिप्लेस का मतलब बदलना। तो इस मामले पर यह किसी भी मौजूदा सरकारी अनुदेशों को न तो बदलता है न ही उनका अतिक्रमण करता है। यहाँ अतिक्रमण सही शब्द है। The instructions issued by the pension sanctioning authority of the central and state governments and circulated by RBI in the past will continue to remain in operation. Operation मतलब जारी रहेंगे, पास्ट मतलब पहले, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट मतलब ऐसा हो तो स्थिति, being made by the competent authority. केंद्र और राज्य सरकारों के पेंशन स्वीकृति प्राधिकरण, पेंशन सैंक्शनिंग अथॉरिटी है, द्वारा पूर्व में जारी और भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा परिचालित अनुदेश संबद्ध प्राधिकारियों द्वारा संशोधित तक लागू होंगे या संशोधन तक लागू होंगे। अगला वाक्य लेते हैं। अगला वाक्य कहता है in order to obviate, obviate एक नया शब्द मिला, the time lag, time lag भी नया शब्द मिला, between issue of DR order and payment of DR to the beneficiaries, हित लाभार्थी या लाभार्थी, टू रेंडर एक्सपीडियस, एक्सपीडियस मतलब शीघ्रता से, service to senior citizen. It has been decided to discontinue the procedure of forwarding government order in respect of dearness relief etcetera to pension paying agency. पहले ये नियम था कि जब तक आदेश नहीं आएगा कि आपका डीए बढ़ा है तब तक उसका भुगतान नहीं होता था। इससे सरकार ने बंद कर दिया है, उसी से संबंधित ये है। देखिए शब्द पे चर्चा कर लें, ओबीवेट जो है ये ट्रांजिटिव वर्ब है और टू एंटिसिपेट एंड प्रिवेंट मतलब किसी चीज़ को पहले से ही समझ लेना और उससे बचाव, मतलब बचाव यहाँ भी वही है, बचाव such as situation to make an action unnecessary. इसका सिनोनिम्स होता है प्रिवेंट या अवॉइड, अवर्ट। सिनोनिम मतलब सिमिलर मीनिंग और एंटोनिम्स है असिस्ट, एड, फैसिलिटेट और ईज। टाइम लैग है, नाउन है, टाइम लैग का मतलब है इंटरवल। इस वाक्य के लिए विलंब अधिक उपयुक्त होगा। अगला लेते हैं। अगला कहता है महंगाई राहत जारी रहने और हितधारकों को उसके भुगतान और वरिष्ठ नागरिकों को त्वरित सुविधा उपलब्ध करवाने के बीच के समय अंतराल मतलब विलंब न हो, इसके लिए यह निर्णय लिया गया है कि महंगाई राहत आदि से संबंधित सरकारी आदेश पेंशन भुगतान करने वाली एजेंसी, एजेंसी यहाँ इसलिए लिया गया है क्योंकि पेंशन बैंक के अलावा और भी एक एजेंसी ट्रेजरी है, वह भी देती है और कई बार विभाग भी देते हैं, तो वो उसे तुरंत लागू कर लें, बैंक को भेजा नहीं जाएगा। फिर भेजा नहीं जाएगा तो क्या होगा, एजेंसीज बैंक में therefore act on the copies of government orders supplied by government to them through post, डाक से भेजा गया हो, फैक्स से भेजा गया हो, ईमेल भेजा गया हो, और by accessing from the website and authorised their pension paying branches to make payments to the pensioners immediately. अगर आप ऐसे सामान्य स्तर से देखें तो ये कहा गया कि बैंक इसको फैक्स से मिले, ईमेल से मिले या वेबसाइट से डाउनलोड करके पेंशन का भुगतान कर दें और उसका अनुवाद अगर करें तो अतः एजेंसी बैंक सरकार द्वारा डाक, फैक्स, ईमेल या वेबसाइट से प्रेषित सरकारी आदेश की प्रतियों के अनुरूप कार्रवाई करते हुए अपने पेंशन भुगतान करने वाली शाखाओं को पेंशन भोगियों को भुगतान करने के लिए तत्काल प्राधिकृत करेंगी, मतलब जैसे ही आएगा तुरंत कहेंगी कि ले लो। Prompt implementation of government instructions by agency bank, agency बैंकों के द्वारा सरकारी निर्देशों का तत्काल कार्यान्वयन।
All agency banks are advised to scrupulously follow all the guidelines. समस्त एजेंसी बैंकों को सलाह दी जाती है कि वे समस्त दिशा निर्देशों का निष्ठापूर्वक अनुपालन करें। In case of any doubt और अपरेंट कंट्राडिक्शन, कंट्राडिक्शन मतलब यहाँ मैंने लिखा है विरोधाभास, या फिर ऊहापोह सबसे ज़्यादा उपयुक्त है। Agency bank may be guided by the relevant government instructions. इसमें कहा गया शंका या किसी ऊहापोह या स्पष्ट विरोधाभास, ये डिक्शनरी में मिलता है, हालांकि ठीक नहीं लग रहा है, कि स्थिति में एजेंसी बैंक संबद्ध सरकारी अनुदेशों से मार्गदर्शन ले सकती है। आगे बढ़ते हैं, अगला है कि contents of various circulars issued in this connection by the Reserve Bank of India are summarised herewith. यहाँ देखिए समराइज्ड जो है, यहाँ समराइज भी एक थोड़ा सा विचित्र सा लगा, उसके बारे में बताएंगे। देखिए इस संबंध में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी विभिन्न परिपत्रों की सामग्रियां यहाँ संकलित हैं। देखिए समराइज के ऊपर मैंने एक चर्चा किया है। समराइज दरअसल संक्षेपण का अर्थ देती है, मतलब कुछ बड़ा है उसका छोटा सा अंश, पर इस वाक्य में संक्षेपण का प्रयोग सही नहीं दिखता। यदि आप उसे संक्षेपित संक्षेपित भी लिखते हैं तो भी सही नहीं लगता। ऐसी स्थिति में आप चाहें तो संक्षिप्त संकलन, समराइज्ड जो है इसको संक्षिप्त संकलन लिख लें या फिर संकलन का सार लिख सकते हैं। पर कई बार नियमों को संक्षेप में लिखने से उनके मूल भाव नष्ट होने का भय रहता है, अतः इस अंश को केवल संकलित लिख लें वह ज़्यादा अच्छा है, और वही मैंने भी लिखा है। अगर आपको संदेह हो तो आप अपने अनुसार लिख सकते हैं। और आज की चर्चा में बस यही, अगली चर्चा में हम फिर जुड़ेंगे। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली चर्चाएं भी मिलती रहें।